नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sports Fact में। मैं हूं अजय ठाकुर। IPL 2022 की तैयारियां जोरों से जारी है। उससे पहले मेगा ऑक्शन की तैयारियां बहुत ही ज्यादा तेजी से शुरू हो चुकी है। 12 और 13 फरवरी को मेगा ऑक्शन का आयोजन होना है। सभी टीमों सभी टीमों ने कमर कस ली है, मेगा ऑक्शन की तैयारियां शुरू कर दी है। मंथन चिंतन का दौर शुरू हो चुका है और अभी इस बात को लेकर चर्चा है सभी टीमों में कि किस खिलाड़ी को वो अपनी टीम में शामिल करे, किसके पीछे दाव लगाए, किसके पीछे आ, बहुत दूर तक जाए और किसके पीछे दाव ना लगाए। इस बीच जो सबसे बड़ी आ, जो सबसे बहुत इंपॉर्टेंट कह सकते हैं, Royal Challengers Bangalore की टीम इस समय काफ़ी चर्चाओं में है, चर्चाओं के केंद्र में है। Royal Challengers Bangalore की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा सवाल है कि इस बार Royal Challengers Bangalore का कप्तान कौन होगा, क्योंकि विराट कोहली पिछले आठ साल वो Royal Challengers Bangalore के कप्तान रहे, वो शुरू से लेकर अब तक आरसीबी का हिस्सा रहे हैं। लेकिन पिछले सीजन उन्होंने ये बात साफ कर दिया था कि वो कप्तानी छोड़ रहे हैं। और अब लेकिन जब विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ी है तब से ये एक सवाल जो है सभी के जहन में कि विराट कोहली के बाद अगला कप्तान कौन होगा। इसी बीच कुछ ही दिनों पहले एक रिपोर्ट सामने निकल कर आई और उसमें रिपोर्ट्स की अगर हम माने, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आरसीबी के चेयरमैन ने कहा है कि वो विराट कोहली को मनाने की कोशिश करेंगे कि एक बार फिर आप कप्तान जो है Royal Challengers Bangalore की संभालिए, कमान संभालिए। और अगर विराट कोहली मान जाते हैं तब विराट कोहली ही टीम के कप्तान होंगे और अगर नहीं मानते हैं तब मेगा ऑक्शन में कप्तान के पीछे आरसीबी की टीम जाएगी। लेकिन इस बीच एक और रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है और उस रिपोर्ट की अगर हम माने तो अगर Virat Kohli RCB chairman की बात नहीं मानते हैं तब उस सिचुएशन में कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो आरसीबी के कप्तान बन सकते हैं। ये रिपोर्ट जो सामने आ रही है उसमें कुछ खिलाड़ियों के नाम है, वो आपको इस वीडियो में हम बता देते हैं। तो सबसे पहला नाम जो सामने निकल कर आ रहा है मैक्सवेल का। ग्लेन मैक्सवेल इस समय टीम में मौजूद है, सेकंड रिटेन्ड प्लेयर है, 11 करोड़ देकर टीम ने उन्हें शामिल किया हुआ है, मतलब आ, शामिल किया हुआ मतलब बरकरार रखा है टीम में उन्हें, आ, उन्हें रिलीज नहीं किया, रिटेन किया हुआ है। मैक्सवेल को अनुभव है कप्तानी करने का, लेकिन आ, ऐसा माना जा रहा है कि मैक्सवेल पर भी बहुत ज्यादा दाव नहीं लगाया लगाएगी आरसीबी मैनेजमेंट बतौर कप्तान। एक और नाम जो सामने निकल कर आ रहा है, जिस नाम की सबसे ज्यादा चर्चा है, अभी कुछ ही दिनों पहले पूर्व क्रिकेटर आकाश चोपड़ा ने भी इस क्रिकेटर का नाम लिया था और तब से लेकर अब तक जो है लगातार इस बात की चर्चा है, मीडिया रिपोर्ट्स में इस बात के दावे किए जा रहे हैं और जो रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है उसके मुताबिक आरसीबी मैनेजमेंट भी इस खिलाड़ी को बतौर कप्तान देख रही है। उस खिलाड़ी का नाम है जेसन होल्डर। जेसन होल्डर को लेकर अभी मीडिया रिपोर्ट्स में काफी दावे किए जा रहे हैं और रिपोर्ट्स में ये दावा किया जा रहा है कि आरसीबी मैनेजमेंट होल्डर के नाम पर चर्चा करने के बारे में आ, सोच रही है और हो सकता है जेसन होल्डर ही टीम को लीड करे। जेसन होल्डर के कप्तान बनाए जाने को लेकर तीन प्रमुख कारण भी दिए जा रहे हैं। आ, वो पहला कारण, आ, वो तीनों कारण आपको बताते हैं। सबसे पहला कारण, जेसन होल्डर को कप्तानी का अनुभव है। उन्होंने अपनी नेशनल टीम वेस्ट इंडीज को लीड किया हुआ है और वेस्ट इंडीज के लिए उन्होंने शानदार जो है उन्होंने कप्तानी करी है। तो पहला ये कारण है कि उन्हें कप्तानी का अच्छा खासा अनुभव है। दूसरा कारण ये बताया जा रहा है कि जेसन होल्डर के आने से टीम को कई फायदे होंगे। न सिर्फ एक अच्छा कप्तान मिलेगा, न सिर्फ एक अनुभवी कप्तान मिलेगा, न सिर्फ एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी मिलेगा, न सिर्फ एक बल्लेबाज मिलेगा, बल्कि एक गेंदबाज भी मिलेगा। तो एक प्रॉपर पैकेज है जेसन होल्डर और जेसन होल्डर शायद इन्हीं वजह से जो है टीम के कप्तान बन सकते हैं, क्योंकि टीम को, आरसीबी को एक बेहतर ऑलराउंडर भी मिल जाएगा जेसन होल्डर के रूप में। तो ये एक दूसरी बड़ी वजह है जेसन होल्डर के नाम को लेकर जिस तरह से चर्चा हो रही है। तीसरा और सबसे बड़ा कारण यह है कि जेसन होल्डर बहुत ही शांत स्वभाव वाले खिलाड़ी हैं। विवादों में, विवादों से उनका दूर दूर तक रिश्ता नहीं रहता है। टीम में विराट कोहली जैसे बड़े खिलाड़ी हैं, उसके बावजूद जेसन होल्डर अगर टीम को लीड करते हैं तो ईगो की जो लड़ाई है, जो अमूमन टीमों को तोड़ देती है, टीमों को खोखला कर देती है, उस चीज से बच सकती है आरसीबी। तो ये तीन प्रमुख कारण हैं जिन वजह से आरसीबी के अगले कप्तान के रूप में जेसन होल्डर का नाम लगभग लगभग फाइनल माना जा रहा है। लेकिन मेगा ऑक्शन से पहले या मेगा ऑक्शन जो कि 12 और 13 फरवरी को होने हैं, उसमें साफ हो जाएगा कि आरसीबी का अगला कप्तान कौन होगा। आपके मुताबिक कौन आरसीबी का अगला कप्तान हो सकता है? क्या आपको लगता है आरसीबी के चेयरमैन विराट कोहली को मना लेंगे? विराट कोहली को वो मना लेंगे फिर से कप्तान बनने के लिए और विराट कोहली फिर से कप्तान बन जाएंगे, या फिर विराट कोहली मना कर देंगे और कोई और आरसीबी का कप्तान होगा? क्या जेसन होल्डर आरसीबी के अगले कप्तान बन सकते हैं? क्या ग्लेन मैक्सवेल आरसीबी के कप्तान बन सकते हैं या कोई और? आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए और ऐसे ही अपडेटेड खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए Sports Fact.